दोस्तों, अगर आपको Snapchat Confirmation Code जो आता है वो प्रॉब्लम आ रही है, आपको रिसीव नहीं हो रहा है, आपके नंबर पे नहीं आ रहा है, तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे सही करेंगे इस वीडियो में हम आपको बताएँगे। सबसे पहले आप क्या करिए, सिंपल सा सॉल्यूशन है, अपने फोन में स्लाइड डाउन करिए, कंट्रोल सेंटर ओपन करिए, यहां पर फ्लाइट मोड लगा दीजिए और उसके बाद इसको हटा दीजिए और उसके बाद आप दोबारा ट्राई करिए, देखिए आपको कोड आने लगेगा। फिर भी अगर नहीं आता है तो आप सिंपली अपने फोन को एक बार पावर बटन दबा करके रीबूट या फिर रीस्टार्ट कर लीजिए। ओके, पावर बटन दबाएंगे, ऑप्शन मिलेगा रीबूट या रीस्टार्ट का, आप क्लिक करके उस पर कर लीजिए रीस्टार्ट या रीबूट। उसके बाद देखिए आपकी प्रॉब्लम सही हुई कि नहीं। फिर भी नहीं सही हुई तो आप क्या करेंगे, आप जाएंगे अपने फोन में गूगल प्ले स्टोर पे। ओके, प्ले स्टोर पर जाने के बाद यहां पर स्नैपचैट लिख करके सर्च करेंगे और यहां पर अगर आपको अपडेट का ऑप्शन दिखाता है तो आपको क्लिक करके अपडेट कर लेना है इसको। ओके, उसके बाद आपकी प्रॉब्लम सही हो जानी चाहिए। बट अगर अपडेट नहीं आया है या फिर अपडेट कर लिया फिर भी आपको वो प्रॉब्लम आ रही है तो आप क्या करेंगे, आप यहां पर होम करेंगे और जाएंगे अपने फोन की सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाते ही इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा, करिएगा नीचे की ओर स्क्रॉल और यहां पर क्लिक करिएगा ऐप्स पर, मैनेज ऐप्स पर। उसके बाद ऐप्स की लिस्ट मिलेगी तो यहां पे आप लिख करके सर्च करिएगा स्नैपचैट। ओके, स्नैपचैट लिख करके सर्च करेंगे, इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा। क्लियर डाटा पर क्लिक करके आप यहाँ पे इसका क्लियर कैशे करके ट्राई करिए, आपकी प्रॉब्लम सही होती है कि नहीं। फिर भी नहीं सही होती है तो आप मैनेज स्पेस पे क्लिक करके इसका डायरेक्टली जो है डिलीट पे क्लिक कर दीजिएगा, इसका क्लियर डाटा कर दीजिएगा। ओके, यहाँ पर जब आप इसका क्लियर डाटा कर देंगे उसके बाद आप अपना स्नैपचैट ऐप ओपन करिए, नंबर वगैरह डाल करके आप देखिए Confirmation Code आपको आ रहा है कि नहीं। अगर फिर भी नहीं आता है तो आप क्या करेंगे, आप वहीं पर जाएंगे सेटिंग्स में ही, यहाँ पे ऐप्स पे, मैनेज ऐप्स पे, यहाँ पे मैसेजेस आप लिख करके सर्च करिएगा, इस पे क्लिक करिएगा, यहाँ पे क्लियर डाटा पे क्लिक करके इसका क्लियर ऑल डाटा कर दीजिएगा। ओके, उसके बाद देखिए आपकी प्रॉब्लम सही हुई कि नहीं। फिर भी नहीं सही होती है तो आप बैक करिएगा और ये फोन एंड मैसेजिंग ऐप करके स्टोरेज करके एक ऐप दिखेगा, आप इसका क्लियर कैशे कर दीजिएगा और इसको फोर्स स्टॉप कर दीजिएगा एक बार, और उसके बाद देखिएगा आपकी प्रॉब्लम सही हो जाएगी, आपको कोड जो है वो आने लगेगा। अगर फिर भी नहीं आता है तो हो सकता है सर्वर प्रॉब्लम कुछ हो, ठीक है, तो आप थोड़ी देर बाद ट्राई करके देखिएगा, आपको कोड आने लगेगा। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए।